गुड मॉर्निंग एवरीवन, काफ़ी दिनों बाद ये वीडियो डाल रही हूँ और चाहती हूँ कि ज़्यादा से ज़्यादा आप लोग इसे लाइक करें और अपने फ्रेंड्स को शेयर करें ताकि इस मंदिर के बारे में सभी लोग जानें। ये मंदिर गोलू देवता का है। जब हम जागेश्वर से आ रहे थे तो हमने यहाँ पे दर्शन किए थे। ये दर, एंट्री हमने पीछे से ली थी क्योंकि आगे कोई लंगर चल रहा था और काफ़ी रश था, इसलिए हमने पीछे से एंट्री ली थी। पीछे के रास्ते इतना ज़्यादा रश नहीं था। वैसे भी वैकेशंस चालू हैं तो इसलिए लोग सुकून और ठंडा के लिए पहाड़ों पर आते ही हैं। और वैसे किसी भी मंदिर पे अगर आप जाओगे तो वहाँ पॉजिटिव वाइब्स आती हैं, फील भी होता है, लगता है मानो आपको अंदर से किसी ने छुआ हो और आपके मन में अगर कुछ नेगेटिव है भी तो वहाँ जाकर ख़त्म हो जाती है। किसी भी मंदिर में आप जाओगे तो आपको सुकून मिलता ही है, लेकिन इस मंदिर में लगातार घंटियों की आवाज़ें मन को एक अलग सा सुकून देती हैं। ये आवाज़ें जब वादियों में गूंजती हैं तो लगता है मानो बांधने वाले की विष को गोलू देवता के सामने दोहरा रही हैं। पहले मैं इस मंदिर के बारे में ज़्यादा नहीं जानती थी। पिछली बार जब अल्मोड़ा रही थी तो फ़र्स्ट टाइम गई थी, इस बार सेकंड टाइम है। यहाँ पर बंधी चिट्ठियाँ, बंधी घंटियाँ ऐसे विश लोगों का विश्वास का प्रतीक है। सचमुच एक पावर है जिसने सब कुछ संभाल रखा है। इस बार मैंने कुछ मांगा नहीं है, बस एक सवाल लेकर गई थी गोलू देवता के सामने, लेकिन शायद उस सवाल का जवाब भी मुझे पता है। इन लोगों को देखो कैसे दूसरों की चिट्ठियाँ पढ़ पढ़ के खुश हो रहे हैं। चिट्ठियाँ भी तो बड़ी अजीब अजीब सी थी, कई चिट्ठियाँ जैसे लगता था कई छोटे बच्चे ने लिखी है। कई घंटियों को देखो लोगों ने कपड़े से ना बांध कर चैन से बाँध रखा है, बाकायदा लॉक भी कर रहे है। छोटी सी घंटी इस बार इन्होंने बांधी है। लॉक भी इसलिए कर देते हैं ताकि कई बार हवा यहाँ इतनी तेज़ चलती है, आंधी तूफान से घंटियाँ गिर जाती होंगी। कई सारे घंटे हमने गिरे हुए भी देखे थे, वहाँ ज़मीन पर पड़े हुए थे, बंदर उस पर चढ़ रहे थे, खेल रहे थे। इस घंटी की आवाज़ भी इतनी ज़्यादा ज़बरदस्त है ना, जब पूरा गूंजते तो बहुत मतलब बहुत सुकून मिलता है, इरिटेशन नहीं होती, बहुत सुकून मिलता है। दो तीन लगे हुए थे मेन गेट पे इसी तरह के बड़े बड़े घंटे।